नमस्कार दोस्तों, मैं मधु सिंह राजस्थान से। तो आज का जो वीडियो मैंने बनाया है, अब आने वाली है बरसात, क्योंकि 15 जून के बाद लगभग लगभग हल्की फुल्की बारिश शुरू हो जाती है। तो जो लोग गार्डनिंग करते हैं तो वो उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो ये है, और जो नए गार्डनर हैं जिनको नई गार्डनिंग स्टार्ट करनी है उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो क्या करना है कि सबसे पहले हमको मिट्टी तैयार कर लेनी है। तो ये मेरे पहले के सीमेंट के कट्टों में मैंने टमाटर के पौधे लगा रखे थे, उनको हटा करके और उस मिट्टी को मैंने अच्छी तरीके से खाली करके कम से कम दो से तीन दिन की धूप अच्छी तरीके से लगा ली है, क्योंकि अब मैं दोबारा से मिट्टी तैयार करूँगी बरसात के लिए। तो अगर आपके पास भी पुरानी पौधे तो आप हटा करके और मिट्टी को अच्छी तरीके से सुखा करके दो से तीन दिन तक आपको सुखानी है, और उसके बाद आज हम बनाएँगे इस मिट्टी को सही तरीके से उपजाऊ, क्योंकि इसमें से सारे पोषक तत्व ख़त्म हो चुके हैं, क्योंकि इसमें मैंने टमाटर की पौध लगा रखी थी, तो अब टमाटर तो आ चुके हैं और गर्मी है ज़्यादा, तो अब वो उनमें फलवार आना ख़त्म सी ही हो गई थी लगभग। तो अब बरसात में नई पौध लगाऊँगी, लेकिन उससे पहले अब हम अच्छे तरीके से उसी मिट्टी को दोबारा से जीवित कर लेंगे, अच्छी तरीके से बना लेंगे। तो जो मैंने मिट्टी ले, मेरे पौधों की मिट्टी थी उसको दो से तीन दिन की अच्छी तरीके से धूप लगा करके, और देखिए मैं तो वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, मेरे मिस्टर हैं वो मेरी बिल्कुल मदद करते हैं गार्डनिंग करने में। वो जानते हैं कि अगर मैं नहीं मदद करूँगा तो ये अकेली लगी हुई रहेगी, इसलिए आज संडे का दिन था तो वो भी आ गए थे। और देखिए इस तरीके से जितनी भी मिट्टी है उसके अनुपात से मैंने इन ग्रो बैग्स में अच्छी तरीके से गोबर की खाद, काउडंग सूखी हुई, देखिए आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल सूखी हुई, और इसका कलर और मिट्टी के कलर में कितना अंतर है। तो इस तरीके से काऊ डंक मैंने अच्छी तरीके से, एक सड़ी हुई काऊ डंक है, सूखी हुई बिल्कुल सही तरीके से। मैं क्या करती हूँ, धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा काऊ डंक स्टोर करती हुई जाती हूँ, और मैं इस मिट्टी को बहुत उपजाऊ बनाऊँगी। तो मैंने इसमें काऊ डंक और मैंने इसमें कम से कम राख बहुत अच्छी तरीके से, इसमें मैंने करीबन दो किलो, एक से दो किलो राख मिला दी है। तो इससे क्या होगा कि और भी जब बहुत अच्छी तरीके से, और आप देख रहे होंगे कि मैंने कितनी अच्छी, क्योंकि आप जितनी भी गोबर की मात्रा इसमें मिलाएंगे काऊ डंक में मिट्टी की, तो उतनी टेरेस गार्डनिंग हम करते हैं तो हमारे साथ क्या होता है कि भाई ज़मीन में तो पौधा अपने पोषक तत्व लेता रहता है, लेकिन अब आप टेरेस गार्डनिंग करते हैं और मैं टेरेस गार्डनिंग करती हूँ क्योंकि मेरे पास खाली जगह बहुत कम है, तो मैं क्या करती हूँ कि टेरेस गार्डनिंग करती हूँ तो उसके लिए मुझे मिट्टी बहुत अच्छी बनानी होती है, बहुत उपजाऊ मिट्टी बनानी होती है। तो मैं ऐसा करती हूँ कि फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी, हाँ, फिफ्टी परसेंट मैं मिट्टी लेती हूँ और फोर्टी परसेंट मैं काउ डंक ले लेती हूँ और उसके बाद जो टेन परसेंट बचता है उसमें मैं अदर चीज़ें ऐड करती हूँ जो आपको मैं अभी आगे बताऊँगी कि मैंने और इसमें क्या ऐड किया है। मैंने इस मिट्टी में कोकोपीट देखिए इसलिए नहीं मिलाया है, बहुत लोग कहते हैं कि अरे आपने कोकोपीट, क्योंकि मैंने जब शुरू में गार्डनिंग स्टार्ट करी थी, लॉकडाउन के समय से ही मैंने gardening स्टार्ट करी थी, तो मैंने कोकोपीट उसी समय मिलाया था। तो मैं बार बार कोकोपीट नहीं मिलाती हूँ, क्योंकि अगर आप टेरेस गार्डनिंग करते हो और आप न्यू अगर नए हैं गार्डनिंग करने में तो कोकोपीट बनाना, सुखाना, उसमें थोड़ा सा मेहनत का काम है। और अगर आप इसी तरीके से मिट्टी बनाते जाएंगे, उसमें मिलाते जाएंगे, काउ डंक टाइम टाइम पर मिलाते जाएंगे, तो आपकी यही मिट्टी बहुत अच्छी तरीके से उपजाऊ हो जाएगी। तो आपको काउ डंक की ज़रूरत, आपको सॉरी काउ डंक की नहीं, आपको आम, आपको कोकोपीट की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसी तरीके से मैं मिट्टी बना करके हमेशा बनाती रहती हूँ, मिलाती रहती हूँ, बनाती रहती हूँ मैं तो, तो मेरी मिट्टी बहुत उपजाऊ हो गई है। और देखिए अब हमने, हम भी ले आए हैं ग्रो बैग। आपने देखा होगा कि मैंने जितनी भी गार्डनिंग की वीडियोस बनाई हैं उसमें सारे मैंने सीमेंट के कट्टों में ही आ, पौधे लगा रखे थे। तो अब मैं थोड़ा-थोड़ा गार्डनिंग करना जान चुकी हूँ, तो इसलिए अब मैंने ग्रो बैग्स मंगा लिए हैं। क्योंकि अगर कुछ भी रिजल्ट नहीं आता और घर में कहती ग्रो बैग चाहिए तो बोले तुम ये भी मंगा लो वो भी मंगा लो, होना जाना तुमसे कुछ नहीं है। तो इसलिए अब उनको भी लगने लगा कि नहीं नहीं अब इसकी मदद करनी चाहिए, तो ग्रो बैग लेकर के आए। और देखिए सबसे पहले मैंने इसमें बहुत अच्छी तरीके से बोन मील ऐड करी है। बोन बोन मील ऐड कर देने से थोड़ा सा सही रहता है। और उसके बाद इसमें मैंने नीम की खली ऐड कर दी है। अब मैंने इसमें क्या क्या मिलाया है देखिए, सबसे पहले तो मेरी जो मिट्टी थी, जो मेरे पौधे वाली मिट्टी थी, मैं हमने वो वाली मिट्टी ले ली है। उसके बाद मैंने इसमें काउ डंक मिला दिया थर्टी परसेंट। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी राख मिलाई है और बोन मिल मिलाया है और नीम की खल मिलाई है। और देखिए ये मेरे, हमारे पास थोड़ी सी ज़मीन है, उसमें मैंने घास लगा रखी थी, तो वो घास की जब मैंने घास हटाई थी तो मैंने उसको सुखा करके और मैंने इस तरीके से आ, इनमें ग्रो बैग्स में भर ली है। तो अगर आप भी इस तरीके से नीचे आप इसमें एक लेयर सूखे पत्तों की या आप घास की, सूखी हुई घास की भरेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने सूखी हुई घास भर ली है और उसके बाद हम इसमें धीरे धीरे करके, लेकिन इसको आपको आधा ही भरना है। और मैंने इस तरीके से इनको बिल्कुल भर करके रेडी कर लिया है। आप देखिए मैंने आधा आधा भर करके, और आप मिट्टी के कलर से जान ही गए होंगे कि कितनी उपजाऊ मिट्टी है, क्योंकि मैं राजस्थान में रहती हूँ तो यहाँ भूरा मिट्टी ज़्यादा होती है, मिट्टी का कलर बिल्कुल पीला होता है। और आप उसके बाद अगर इतनी काली मिट्टी है तो समझिए कि बहुत उपजाऊ मिट्टी है। और उसके बाद जो मेरे पास और मिट्टी बच गई है, मैंने और ग्रो बैग्स ऑर्डर कर दिए हैं। अभी तो मैंने पाँच ही ग्रो बैग मंगाए थे, उसके बाद मैंने और ग्रो बैग मंगा लिए हैं। तो उसके लिए मैंने मिट्टी को अच्छी तरीके से ढक करके तैयार कर दिए। और देखिए ये मैंने किनारे से लगा दिया और धीरे धीरे करके आपको मेरी पूरी छत पर पौधे नज़र आने लग जाएंगे। तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पूरा देख।